नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि megamox cv 625 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, megamox cv 625 tablet को कैसे लेना चाहिए और megamox सीवी टैबलेट की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि megamox cv टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। megamox cv 625 एक ब्रांड नेम है। megamox cv 625 tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। megamox cv टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अमोक्सिसिलिन 500 mg और पोटेशियम क्लैवुलैनेट 125 mg होता है। megamox cv टैबलेट एक एंटीबायोटिक दवा है। megamox cv टैबलेट का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर megamox cv टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर megamox cv टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर megamox cv टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर megamox cv टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में megamox cv टैबलेट की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में megamox cv टैबलेट की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्द होना और दस्त होना आदि side effects megamox cv tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि megamox cv टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। megamox cv टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर megamox cv टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। मेगामोक्स सीवी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको मेगामोक्स सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि मेगामोक्स सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। मेगामोक्स सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने मेगामोक्स सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक मेगामोक्स सीवी टैबलेट को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और मेगामोक्स सीवी टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको मेगामोक्स सीवी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। Megamox CV tablet viral infection होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में मेगामोक्स सीवी टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को amoxicillin, potassium clavulanate, penicillin antibiotic या सेफ्लोस्पोरिन एंटीबायोटिक दवाओं से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को मेगामोक्स सीवी टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वैसे megamox cv tablet pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी मेगामोक्स सीवी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मेगामोक्स सीवी टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मेगामोक्स सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।